FATF की तलवार इसके सर पर लटक रही, जबकि हमारा हासिद दुश्मन आलमी इदारों की मिली भगत से pakistan को भारी नुकसान पहुंचाना चाहता
आवाजें india भारत से उठ रही हैं कि वो FATF में दोबारा जाना चाहते हैं और इस वक्त FATF का हेड जो है वो भी मिस्टर कुमार हैं।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात करें कैसे pakistan फिर से FATF के जाने के करीब हो गया है, क्योंकि pakistan में hafiz saeed को स्पीच देते हुए देखा गया है और ये सबने देखा है। और hafiz saeed के आजू-बाजू में उसकी सुरक्षा करने के लिए पाक आर्मी के लोग भी मौजूद थे। और pakistan ने दुनिया को और FATF को ये कहा था कि hafiz saeed को उन्होंने जेल में डाल दिया है और उसे सज़ा भी मिल गई है। तो pakistan की जो ये नौटंकी है दुनिया के सामने वो बेनकाब हो गई है। तो pakistani media को अब ये डर लग रहा है कि FATF में तो भारतीय प्रेसिडेंट है, तो अब pakistan फिर से FATF में जा सकता है। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
लेकिन आलमी ताकतों की दो नंबरी देखिए, बल्कि दस नंबरी देखिए कि वो भारत जैसे मुल्क की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते। इंसानियत modi जैसे दो नंबर शख्स पर थू थू कर रही है, लेकिन जिसने कहते हैं ना कि शर्म बेच खाई हो, उसे भला क्या असर होगा। और दूसरी तरफ pakistan जैसा मुल्क जो मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ, दहशतगर्दी के खिलाफ ठोस इकदाम उठा रहा है, इसके बावजूद FATF की तलवार इसके सर पर लटक रही, जबकि हमारा हासिद दुश्मन आलमी इदारों की मिली भगत से pakistan को भारी नुकसान पहुंचाना चाहता है।
जिस तरीके से आपको IMF ने इस दफा हार्ड टाइम दिया है और जिस तरीके से आपके अगले दिन रावलपिंडी के अंदर जो वो जनाजा था एक कश्मीरी लीडर का, उसके बाद जो आवाजें india भारत से उठ रही हैं कि वो FATF में दोबारा जाना चाहते हैं और इस वक्त FATF का हेड जो है वो भी मिस्टर कुमार हैं। उसके बाद IMF पे इन्फ्लुएंस उनका, उसके बाद मैं बल्कि अगले दिन देख रहा था कि who, who controls IMF, उसमें नंबर वन यूनाइटेड नेशंस, उसके बाद आई, उसके बाद FATF को कंट्रोल IMF करता है, यूनाइटेड नेशंस करता है और WORLD BANK कंट्रोल करता है। WORLD BANK के ऊपर भी जय बंगा, जय बंगा आ रहे हैं, भारतीय अंदर भारतीय निजात। तो आप तो किस, आप कहां से भागेंगे यार, मुझे तो समझ नहीं आती। आप क्यों, आप तो डेड एंड पे आप फंसते जा रहे हैं। और जि-, जिस तरीके से उस जनाजे के अंदर hafiz saeed साहब आए हैं और लग रहा था पता नहीं either they were army और not, but they were in a gear of army. जो लोग उनके आसपास फिर रहे थे उनके पास हाईली वेरी स्ट्रॉन्ग वेपन्स और मिलिट्री का यूनिफॉर्म था उनका। अब पता नहीं क्या सिचुएशन है, लेकिन आप क्या समझते हैं इस वक्त जरूरत थी इन चीजों की? जब आप IMF के आस, अभी आपको चंद महीने हुए हैं FATF से निकले हुए, अभी IMF आपको कड़ी नजरों से देख रहा है, उधर से अफगानिस्तान आपको खराबी कर रहा है, इन माहौल के अंदर आपको जलसा करने की जरूरत थी उस जनाजे पे?
लेकिन कोई आपके कोई रूल वहां पे कोई कोई बंदा सेंसिबल बंदा कोई ये सोच सकता हो तो फिर हो ना। आप बिलावल भुट्टो की बात कर रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब यहाँ अपने रिलेशनशिप ठीक कर गए, मैं डिसएग्री करूंगा। वो यहाँ पे अपने रिलेशनशिप ठीक कर गए, pakistan के रिलेशनशिप ठीक नहीं किए उन्होंने। वो सिर्फ अपनी मार्केटिंग करने यहाँ पे आए हैं। अगले दिन किसी ने कहा कि वो आपके शेख रशीद साहब फरमा रहे थे, मैं उनकी जबान तो नहीं, जो मैं I don't like the way he talks about it, लेकिन उन्होंने कहा है कि बिलावल भुट्टो अफ्रीका के छोटे छोटे मुल्कों में जा रहा है जो भाबड़े बाजार से भी छोटे हैं। आजकल लोग इसी तरह कहते हैं कि बिलावल भुट्टो साहब pakistan आते हैं दौरे पे, तो उन्होंने खूब एंजॉय, ठीक है करें, अपना प्रोटोकॉल एंजॉय करें, क्योंकि आपके वो सारे हर लोग ही वहां प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं। देखें आप।
एक दो दिन पहले ये खबर भी चल रही थी कि hafiz saeed जिसको हम लोगों ने कहा है कि जी 31 इयर्स के लिए जेल कर दिया है, वो तो घोटकी में सिंध में घूम फिर रहा है। तो आखिर ये pakistan में पॉलिसी मेकर्स चाहते क्या हैं, ये फिर जाएंगे FATF में?
आप एक तो एक आरज़ू, एक तो आप आरज़ू, एक तो आप ना कसम से हर वक्त इंडियन प्रोपोगंडे को टो करती रहती है। मुझे समझ नहीं आती कि आपको इतने मासूम लोगों से दुश्मनी क्या है। आपको नहीं पता कि इस दुनिया में हर इंसान के साथ हमशक्ल होते हैं, और आपको क्या पता कि जो शख्स घोटकी में होगा वो उनका कोई हमशक्ल होगा।
हाँ।
अगर हमें ये कह रहे हैं कि उन साहब को नजरबंद कर दिया गया है तो आपके पास कोई वजह नहीं है कि आप इस बात पर शक करें, और यकीनन जो साहब घोटकी में होंगे वो उनके हमशक्ल होंगे।
हाँ। सही बात। हम्म।
आरज़ू।
सही बात है। वैसे तो खैर मैंने भी सत्ते पे सत्ता और इस किस्म की मूवीज देख रखी हैं, बच्चन साहब की और शाहरुख की भी डुप्लीकेट, ऐसा ही हुआ होगा।
Exactly, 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 एग्जैक्टली, exactly.
लेकिन आपको नहीं लगता कि ये वाली हरकत हमें नुकसान पहुंचा सकती है, हम फिर FATF में जा सकते हैं?
अब ये तो वो कहते हैं ना, ਭੁੱਖੇ ਨੇ ਭੁੱਖੇ ਦੀ ਮਾਰੀ तो दोनों तो गश ਪੈ ਗਿਆ, तो और कितना नुकसान होना ਤੁਹਾਨੂੰ, ठीक है। आपका मुल्क जो है, आपका मुल्क जो है इस वक्त अगर pakistan एक शख्स होता तो ज़कात का मुस्तहिक होता, ठीक है।
हम्म, हम्म।
अब पहले तो कुदरती आफात मुल्क में आया करती थी तो अनवर मकसूद कहते थे कि अल्लाह डॉलर नहीं दे सकता है तो अल्लाह सैलाब तो भेज सकता है। तो pakistan में जब सैलाब ज़लज़ला आता था तो ये भा-, भी कटोरा उठाकर मांगने निकल जाते थे।
हाँ।
अब तो तुर्की और शाम के ज़लज़ले पे भी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब मांग रहे हैं। आप फोन करें मुझे या किसी और को, तो आपको पता चलेगा कि तुर्की और शाम के ज़लज़ले के लिए इमदाद दीजिए।
हाँ।
उल्लू के पट्ठो, पहले जो pakistan के अंदर रहते हैं उन, उन सैलाब मुतासरीन तक तो इमदाद भेज दो, ठीक है।
हाँ। हाँ।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो जब pakistan FATF से निकला था तभी मैंने आपको बोला था कि FATF से निकलने के बाद ही hafiz saeed को इन्होंने जो जेल में रखा है तो उसे वो जेल से निकाल देंगे, और वही हुआ। hafiz saeed अभी बाहर खुलेआम घूम रहा है और FATF को pakistan ने बोल कर रखा है कि हमने आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई की है और इसलिए hafiz saeed जेल में है। तो pakistan ऐसा झूठ और ऐसी नौटंकी करता रहता है।
पिछले रिव्यू में भी FATF के, जब pakistan FATF के ग्रे लिस्ट में था, तब hafiz saeed के घर के बाहर धमाका हुआ था और तब pakistan ने कहा था कि hafiz saeed अभी अपने घर पे है। उससे पहले pakistan कह रहा था कि hafiz saeed जेल में है। तो ये तो pakistan की नौटंकी है। जब वो FATF के लिस्ट में थे तब भी pakistan ये झूठ बोलता था और अब FATF से निकलने के बाद pakistan खुलेआम अब ये कर रहा है। तो ऐसी हरकत अगर pakistan करेगा तो FATF pakistan क्या छोड़ देगी। और इसीलिए भारत भी जब FATF से pakistan को निकाला जा रहा था तब भारत इसके खिलाफ था कि भारत जानता है कि pakistan कैसी हरकतें करता है और दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के लिए कैसे कैसे झूठ बोलता है। तो pakistan का अब FATF से बचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pakistan की जो इकोनॉमिक हालत है, अगर ये FATF के लिस्ट में आ गए तो pakistan को दिवालिया होने से कोई बचा नहीं सकता। और ये दिवालिया pakistan अपनी वजह से होगा, ये किसी की साजिश नहीं है। किसी ने pakistan को नहीं बोला था कि hafiz saeed को जेल से निकालो, किसी ने pakistan को नहीं बोला था कि FATF से झूठ बोलो, किसी ने pakistan को नहीं कहा था कि आतंकवादियों को पनाह दो। तो ये सब pakistan की वजह से हो रहा है। तो pakistan अगर FATF में जाने की वजह से दिवालिया हुआ तो pakistan की वजह से होगा, किसी और की वजह से नहीं। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.